तीसी जंगे अजीम शुरू होने वाली है भारती नजूमी के हैरान कुन पेशकुई ने नई बहस छेड़ती भारती नजूमी कौशल कुमार ने तीसी जंगे अजीम शुरू होने की सही तारिख के हावाले से हैरान कुन पेशकुई करती है दुनिया भर में तजरिबा कार, मस्रविल के हालात और वाकिया और स्यासत पर नज़र रखने वाले माहिरी और सियासदान भी तीसी जंग अज़ीम के हवाले से कई तजावीज दे चुके हैं गेर मुलकी मीडिया के मताबिक तीसी जंगे अजीम का इमकान गेर ग्यकीनी खौफ और कियास आरायों में डूबा हुआ है पहली दो आलमी जंगों के तबाहकुन असरात अभी दुनिया भर में लोगों के जहनों, किताबों और इंटरनेट पर लफजों, तसावीर और वीडियोस की सुरत में माधवूद हैं इसी जंगे अजीम के हवाले से कई पेशिंगोईयां सामने आ चुकी हैं और माज़ी में जब भी ऐसा हुआ, हमेशा इस पेशिंगोईयों ने तवज्जो हासल की और इस हवाले से बहस भी शुरू हुई भारती मीडिया के मताबिक अब इस सिलसले में एक ताजा तरीन पेशगोई भारती नजुमी कौशल कुमार ने की है, जिन्होंने दावा किया कि तीसी आलमी जंग चंद हफते दूर है भारती नजुमी कोशल कुमार की सोशल मीडिया पोस्ट के मुताबिक कुछ मुमालिक में सियासदानों और ताकतवर शक्सियात को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है जिबके कुछ सियासी ताकतवर शक्सियात के शदीद बिमार होने का भी इमकान है या वो इस सीफा भी दे सकते हैं भारती नजुमी ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट में आलमी सियासी मनसर नामे में हलचल और जंग का इमकान जाहिर करते हुए तीसी आलमे जंग शुरू होने की हवाले से मंगल 18 जुन 2024 की तारिख की पेजगोई की है भारती नजुमी कौशल कुमार ने 10 और 29 जुन को भी इस हवाले से कुछ होने की पेजगोई की है कोशल कुमार का कहना है कि शुमाली और जुनूबी कौरिया, चीन और ताइवान, गल्फ मुमालिक के जानिब से एसाइल की शुमूलियत, रूस और युक्रेन जंग और इस पर नेटिव का रदे अमल, ये तमाम आहम आलमी मौजवात जिरे बहस रहेंगे मुक्ति मुमालिक के हवाले से कोशल कुमार का ये भी दावा है कि फोज कई मुमालिक में कंट्रोल हासल कर लेगी कोशल कुमार से पहले ब्राजील के एथोस लूम नामी माहरे इल्म नजूमी भी बहुत जलती सी आलमी जंग छिरने की पेशगोई कर चुके हैं एथोस सलूम के पेरोकारों का दावा है कि इससे कबल ब्राजीलियन माहरे इल्म नजूम की कई पेशगोईयां सच साबित हो चुकी हैं जिन में आलमी वबा करोना वाइरस, मलकर अलिस्वत दौम की वफाद, एलोन मस्क का टुईटर खरीदना और रूस यूक्रेन जंग समय कई आहम पेशगोईयां शामिल हैं ताहम अब एथोस सलूम की 2024 के हवाले से की गई कुछ पेशगोईयां सामने आई हैं गर मुलकी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक रवासाल के लिए की गई एथोस सलूम की पेशगोईयां में सबसे ज्यादा तवजव तलब तीसी जंगे अजीम हैं एथोस सलूम ने ये पेशगोई भी की हैं कि दुनिया भर में किसी भी तनासे का गहरा असर पढ़ सकता है जिसके नतीजे में कई आहम और बड़ी मेशचतों को किसात बाजारी का सामना करना पढ़ सकता है एथोस सलूम ने अमरीका पर हमले की भी पेशगोई की है गर मुलकी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबक उन्होंने अफरीका और मश्री के वुस्ता में मौलिक कुद्रती आफास से भी खबरदार किया था जिन में समंधरी तूफान और जंगलाप में आतिजद्गी के वाकियात शामिल है